ब्लेक फंगर्स बीमारी को लेकर 36 गड़ सरकार अलट हो गई है स्वास्तमंत्री टीयस सिंग देव ने बताया इसका इलाज बहुत महेंगा है और ब्लेक फंगर्स के इलाज के लिए इंजेक्शन का ओर्डर कर दिया गया है स्वास्तमंत्री टिये सिंग देव ने कहा ब्लैक फंगस के इलाज को डॉक्टर खूपचंद बगहेल योजना के ताइरे में लाने की चर्चा हुई है मैंने कहा है कि इसको खूपचंद बगहेल में शामिल किया जा सकता है प्रक्रिया पूरी करना बाकी है यह आईश्माल योजना का ही हिस्सा है इसलिए भारत सरकार से भी अनुमती लगती है क्योंकि इलाज महगा है विशेशग्यों ने बताया कि 5 से 7 हजार का एक इंजेक्शन है व्यक्ति को 21 दिन में 50 से 100 इंजेक्शन लगते है बहुत महगी इलाज की प्रक्रिया है दवाई बाजार में मिल नहीं रही है 5000 इंजेक्शन के लिए आपाथ इस्थिती बस सीधे और कर दिया गया है दवा की उपलब्धता के लिए टेंडर भी जारी करने के निर्देश दिये गए है कल चर्चा हुई है कल ही उसको चर्चा हुई है और मैंने कहा उसको शामिल किया जा सकता है और उस प्रक्रिया पूरी करनी पड़ेगी शामिल करने का जो निर्ने रहता है उसमें उसको शामिल करना पड़ेगा और अगर ये आयुश्मान जो उसका हिस्सा है तो Government of India से भी इसकी अनुमती लगती है दूसरा क्योंकि ये महंगा इलाज है मुझे कल जो विशेश अग्यों ने बताया कि पांच-पांच-साथ-साथ-हजार का एक इंजेक्शन है और एक व्यक्ती को 21 दिन में 50-100 इंजेक्शन लगने है तो बहुत महंगी इलाज की ये प्रिया है और दूसरा उसकी दवाई मिल भी नहीं रही है इंजेक्शन मिल भी नहीं रहे है तो 5000 इंजेक्शन के लिए कल ही फाइल मैंने साइन की थी उसके ओर्डर के लिए के लिए भी मैंने कह दिया है कि CGMC के टेंडर के लिए भी निकाल दे तो बड़ी मात्रा में और महंगी काफी महंगी दवाई ये एक पेशेंट को 21 दिन में पचास से सौ वैक्सिन सौ इंजेक्शन इसके लगते हैं ऐसा मुझे विशेश अग्यों ने बता लिए संगीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से उटमीती तक दखल न्यूद आप क्या थे? आप देख रहे हैं दखल न्यूद